Hello friends, welcome to my channel Dk's spicy kitchen. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ सूजी और मैदा का एक मीठा रेसिपी Pua pitha. तो स्टेप बाय स्टेप देख लेते हैं इस रेसिपी को मैं कैसे बनाने वाली हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले सूजी में पानी डाल के आधा घंटा के लिए छोड़ देंगे। मैंने ये पे ले लिया एक चम्मच सौंफ और चार छोटी इलायची, मिक्सी में इसका पाउडर बना लेंगे। अब सूजी में ऐड करेंगे मैदा। मैं यहाँ पे ले रही हूँ 300 ग्राम सूजी और 100 ग्राम मैदा। अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब ऐड करेंगे चीनी। मैं यहाँ पे 200 ग्राम चीनी का यूज़ कर रही हूँ। अब ऐड करेंगे सौंफ और छोटी इलायची का पाउडर। अब ऐड करेंगे गुनगुना पानी। अच्छे से मिक्स करेंगे। बैटर को बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं रखेंगे और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं करेंगे। बैटर अब रेडी है तो इसे ढक के आधा घंटा के लिए एक साइड में रख देंगे। अब आगे का प्रोसेस देख लेते हैं। गैस में चढ़ा देंगे कढ़ाई और उसमें डालेंगे रिफाइन ऑयल। आप चाहे तो घी का भी यूज़ कर सकते हैं। अब तेल जब अच्छे से गर्म हो जाए उसमें डालेंगे थोड़ा सा बैटर। अब पीठा को दोनों साइड से अच्छा से फ्राई कर लेंगे। पीठा फ्राई हो चुका है तो इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। डालेंगे थोड़ा सा बैटर तेल में।
एक साइड से पीठा फ्राई हो चुका है तो दूसरा साइड भी फ्राई कर लेंगे। फ्राई हो चुका है पीठा तो इसके निकाल के एक प्लेट में रख लेंगे। तेल को अच्छे से गरम रखना है। फिर डालेंगे थोड़ा सा बैटर तेल में और आँच को मीडियम ही रखेंगे, तभी सॉफ्ट सॉफ्ट और फुला फुला पीठा बनेगा। आँच को बहुत ज़्यादा तेज़ रखेंगे तो पीठा अंदर से कच्चा रह जाएगा, इसीलिए आँच को मीडियम ही रखना है। अब पीठा दोनों साइड से फ्राई हो चुका है तो इसको एक प्लेट में रख लेंगे। फिर तेल में डालेंगे थोड़ा सा बैटर। आप मेरे प्रोसेस से घर में ज़रूर एक बार बनाइए, बहुत ही सॉफ्ट और फुला फुला पीठा बनेगा। एक साइड से पीठा फ्राई हो चुका है तो दूसरा साइड भी फ्राई कर लेंगे। दोनों साइड से पीठा फ्राई हो चुका है तो इसको आप एक प्लेट में रख लेंगे। तेल को अच्छे से एक बार गरम कर लेंगे। फिर आंच को कर देंगे मीडियम और डालेंगे थोड़ा सा बैटर। दोनों साइड से पीठा को फ्राई कर लेंगे।
पीठा को अब निकाल के एक प्लेट में रख लेंगे। फिर ऐड करेंगे थोड़ा सा बैटर तेल में। दोनों साइड अच्छा से फ्राई कर लेंगे। रख लेंगे प्लेट में। तेल में डालेंगे थोड़ा सा बैटर। आंच को लो भी नहीं रखना है, लो रखेंगे तो पीठा फूलेगा नहीं, इसलिए मीडियम ही रखेंगे आंच को। दोनों साइड से अच्छा से फ्राई कर लेंगे। दोनों साइड से फ्राई हो चुका है पीठा, तो इसका अब एक प्लेट में रख लेंगे। पीठा बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए। Please like, share and subscribe. Thanks for watching.